युट्यूबर भुवन बाम के एक वीडियो के बाद हंगामा खड़ा हो गया है। महिलाओं के अपमान के आरोप वाले इस वीडियो के लिए उन पर कार्यवाही की मांग की जा रही है। मशहूर युट्यूबर भुवन बाम के नए वीडियो ऑटोमेटिक गाड़ी को लेकर विवाद खड़ा हो गया है। सोशल मीडिया पर कई लोगों ने इस बात पर नाराजगी व्यक्त की है कि कैसे कॉमेडियन ने वीडियो में महिलाओं का अपमान किया और उन्हें आपत्तिजनक बताया। बाम ने अब उन सभी से माफी मांगी है जो उनके वीडियो से आहत हुए थे। यूट्यूबर ने कहा कि उनका किसी को आहत करने का कोई इरादा नहीं था और सभी को आश्वासन दिया कि वीडियो के विवादास्पद हिस्से को हटा दिया गया है। और सार्वजनिक रूप से माफी जारी करते हुए बाम ने Twitter पर लिखा कि मुझे पता है कि मेरे वीडियो के एक हिस्से ने कुछ लोगों को आहत किया है। मैंने उस हिस्से को हटाने के लिए इसे एडिट किया है। जो लोग मुझे जानते हैं वो जानते हैं कि मैं महिलाओं के लिए बेहद सम्मान करता हूं। मेरा किसी को ठेस पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था। जिन लोगों की भावनाओं को अवे जिन लोगों की भावनाओं की अवहेलना की गई है उनसे दिल से माफी। यह माफी तब आई जब राष्ट्रीय महिला आयोग ने दिल्ली पुलिस से वीडियो के लिए भुवन बाम के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करने को कहा। राष्ट्रीय महिला आयोग ने सोशल मीडिया पर लिखा कि हमने पूरे मामले में संज्ञान लिया है। इसको लेकर अध्यक्ष ने दिल्ली के पुलिस कमिश्नर से एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। एनसीडब्ल्यू ने सचिव इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय को महिलाओं की गरिमा के उल्लंघन के लिए यूट्यूब चैनल के खिलाफ उचित कार्यवाही करने के लिए भी लिखा है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.